तो guys यह है मेरा automation system का project जिसको मैंने अपने college के final year में submit भी किया था मैंने इसको scratch से लेकर end तक खुद सही design किया है, खुद सही इसका coating किया है, इसका circuit design किया है लेकिन अभी कुछ दिनों से ऐसा हो रहा है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि इसको breadboard पर नहीं मुझे इसको एक actual PCB में design करना चाहिए, ताकि मुझे पता चल पाए कि इस project का final जो look होने वाला है, वो कैसा होगा मैंने सोचा कि मैं इसको laptop पर ना design करके, इसके PCB को मैं smartphone में design करता हूँ क्योंकि यह जो मेरा YouTube channel है, इस पर काफी सारे लोग ऐसे हैं, जिनके पास laptop या फिर computer नहीं है तो अब ऐसे में उन लोगों के पास एक smartphone ही option बच जाता है, काफी सारे लोग अपने smartphone से ही काफी सारे काम करते हैं जैसे कि अगर कुछ code को आप लोगों को upload करना है, ESP32 board हो गया, या फिर कोई साभी development board हो गया, Arduino हो गया, हम लोग अपने smartphone का ही use करते हैं तो जाधा तर मेरी audience यही है, तो मैंने सोचा कि laptop में ना design करके, मैं अपने smartphone में PCB को design करता हूँ तो इसके लिए हमारे पास one and only application PCB droid होता है, और इसके अलावा कोई सा भी other application नहीं है, जिसकी मदद से हम लोग PCB को design कर पाएं कुछ टाइम से मैं उस application के अंदर login भी नहीं हो पा रहा हूँ, और उसके अंदर कोई काम नहीं हो पा रहा है, क्योंकि उस application में ऐसा features ही है कि जब तक हम लोग लोग नहीं करेंगे, तब तक हम लोगों का आगे कोई काम होगा नहीं तो ऐसे में मैंने बहुत सारे website पर जाकर इसके बारे में पढ़ा और जो Google Play Store है, उस पर भी बहुत सारे लोगों का reviews आया हुआ है कि server login fail लिख रहा है, अभी मैं आप लोगों को यहां पर दिखाता हूँ, अभी मैं इसको install करूँगा और install करने के बाद आप लोगों को इसक करता हूँ, तो यहां से server login fail लिख रहा है, तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूँ कि आप लोग इस application को without server कैसे आप लोग access कर सकते हैं, तो इसका version 4.0.15 जो कि अभी इसका latest version है, लेकिन मैंने आज यहां पर क्या किया है, कि इसका जो old version है, मैंन यहां पर search किया, version 4.0.15, उसके बाद 12 है, उसके बाद 9 है, उसके बाद direct 2.0.8 है, मैंने इस वाले version को download किया है, और इस वाले version की सबसे अच्छी बात यह है, कि इसके अंदर हम लोगों को कोई सभी login option देखने के लिए नहीं मिलता है, डारेक्ली आप लोग इस application को download करके, बीने login किये हुए, आप लोग अपने PCB को design कर सकते हैं, तो अब मैं आप लोगों को उस application को install करके दिखाता हूँ, कि वो application कितने अच्छे तरीके से काम कर रहा है, तो इसके लिए मुझे इस वाले application को uninstall करना पड़ेगा, जो कि play store से मैंने इसको download किया था, और मैंने जो google से download किया है, जो कि आप लोग यहां पर देख सकते हैं, इसको मैं यहां से install करता हूँ, तो guys अब यह जो application है, मेरे phone में install हो चुका है, मैं इसको open करके इसके functionality को आप लोगों को दिखाता हूँ, तो सबसे पहले यहां पर application open होगा, और आप लोगों को यहां से don't so again कर देना है, अब यहां से आप लोग बिना login किये हुए, new project setting open about, जैसे की new project हो गया, हम लोग इसके अंदर जाएंगे और इसको allow कर देंगे, और यहां से allow करने के बाद अपने project का नाम देंगे हम लोग, उसके बाद इसका location को अगर चाहें तो हम लोग select कर सकते हैं, उसके बाद कुछ औ आप लोग देख सकते हैं, कि सारा का सारा जो settings है, उसमें जो की हम लोगों को नए वाले में देखने को मिलता था, वही पुड़ाने वाले में भी है, बस यहां से इसका जो icons है, वह आप लोग यहां पर देख सकते हैं, वह कुछ change हो गया है, लेकिन हम लोगों को काम है, वह सारा इसमें भी हो जाएगा, जैसे कि हमें किसी line को draw करना है, वह हो जाएगा यहां से, और भी जितने सारे settings है, view वाला option है, यहां से वह भी हो जाएगा, हमें अगर किसी file को save करना है, तो वह भी यहां से PDF हो गया, आप लोग जो भी format में इसको export करना चाते हैं, वह भी यहा वहां से download करेंगे, तो basically मैं इसके link को अपने video के description में नहीं देने वाला हूँ, क्योंकि YouTube के community guideline के खिलाफ है, तो basically आप लोगों को इसका link मेरे Instagram पर आकर आप लोग वहां से DM कर सकते हैं, मैं आप लोगों को वहां से download नहीं होगा, तो मैं इस application को अपने drive पर upload कर दूँगा, और उसका भी link आप लोगों को वहां पर provide कर दूँगा, आप लोगों को जहां से भी convenience feel हो, आप लोग वहां से download कर सकते हैं, अब आप लोगों की मरजी मुझे follow करिये या फिर ना करिये, मैं यहाँ पर आप लोगों की help करना चाता हूँ, मैं आप लोगों को वहां पर दोनो आप लोगों